करनाल अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमेटी के सदस्य तदा पूर्व स्पीकर कुलदीप शर्मा ने कहा है कि प्रदेश की मनोहर सरकार ब्रोकन पॉइंट पर है कभी भी किसानों के मुद्दे पर सरकार गिर सकती है उन्होंने कहा कि प्रदेश के राज़िपाल सत्यदेव नारा हिम्मत में हैं यदि हिम्मत है तो स्पेशल सत्र बुला कर देख लें कि कौन किसान के साथ है या फिर सरकार के पक्ष में उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री कैमला में किसान महापंचायत बुला कर किसानों को तोड़ने का प्रयास कर रही है किसान मुख्यमंत्री की किसानों क को विभाजित करने की साजिश को विफल कर देंगे, यहां हम आपको बता दें कि कॉंग्रेस के पूर्व कारेकारी प्रदेशा देक्ष कुलदीप शर्मा करणाल में पत्रकारों के साथ बात चीत कर रहे थे, इस अवसर पर कॉंग्रेस के जिला संय जक्तिलोचन सिंग, रनप पत्रकारों से चर्चा की शुरुवात में उन्होंने किसानों के आंदोलन में शहादत देने वाले बाबा राम सिंग, कदा आन्य शहीद किसान नेताओं को शृत्धानजली अर्पित की. इस मौके पर उन्होंने कहा कुछ मुख्य मंत्री मनोवर लाल को पहले किसानों से बात करनी चाहिए इससे पहले उन्होंने जाट समुदाय को दूसरों से लड़वाया बाद में प्रदेश को वर्ग संगर्ष में जोंक दिया उन्होंने कहा कि भारतिय जंता पार्टी किसानों को खत्म करने पर तुली हुई है। उन्होंने कहा कि सरकार कब तक किसानों को शहीद होते देखती रहेगी। सरकार किसानों के सब्र का इम्तिहान ना ले। किसान आने वाले दिनों में इतिहास बनाएंगे। उन्होंने कहा कि सरकार अब अपनी जिद से बाज आए। उनने कहा कि जो किसानों की राजनीती करते थे वे किसानों को संकट में छोड़ कर गोवा में एश कर रहे हैं। इनके चहरे से कॉंग्रेस नकाब हटाएगी। इससे पहले त्रिलोचन सिंग ने कहा कि मुख्यमंत्री किसान हित में संगर्ष को टालने के लिए महापंचायत को को रद्द करें इस समय मेरे साथ बात करने के लिए मजबूद है कॉंगरेस के संयोज़क सरदार तो लोचन सिंग जी मैप को बता दूँ कि ये करनार विदान सभाशेतर से मुख्य मंत्री मुनोला खटरे खिलाब चुनाब भी लड़ चुके हैं सर ये जो तीन काले कानून र यानि कि विदेश वाला कि विदेशों से भी इनको समर्थन मिल रहा है किसानों को विदेशों से भी लोगों को लोगों कि इनके पास फून आ रहे हैं कि आप डटी रहे हम आपके साथ हैं और सरकार है कि वो अपना हट धर्मिता चोड़ने को तयार ने इसके बारे में आप को तोड़ दिया जाए उसको मारा अंदातों को तीन अद्या देश के मादन से मार कर देश को फिर से गुलाम करने की जो साजिश है इसके पीछे बहुत बड़ी एक सिस्टम काम कर रहा है जिसके ताथ निर्दर मोदी को आगे करके देश को तोड़ने की सिती प्यादा हो चु चुके हैं शहादर प्रापत कर चुके हैं हमारे कराण जिले के संथ बाबाराम सिंग जी वीर करती को प्रापत हूए हैं हम शर्दास बनुफूर अरपत करते हैं लेकिन साहथ ही नविदर करते हैं कि किंद्र सरकार इस हर्दर्म का छोड़े किसानों की नमबर को पैचाने और तीन द्यादेश तुरंत वापस लें तांकि आने वला समय भारत के लिए खुश्मय हो, सुखनुमा हो और हर्याना के अंदर भी मौला जी खटर जो दास्तरी को कैमला को में आ रहे हैं वो भी सोची समझी साजिश के तयात आ रहे हैं, उनको भी अपना परवारम तुर्ण सकत करना चाहिए तांका भाई भाई को लडाने अली साजिश कामयाब नहीं हो सके सर इस तरह किसी के कारेक्रम में अर्चन डालना या किसी के कारेक्रम को रोपना या उसको मतलब सफलना बनाने देना, या सवधनिक नहीं माना जाता है देखी अभी तक रोका नहीं गया है, सिर्फ उन्हों ने ये कहा है, हम होने नहीं देंगे ये अधिकार है, हमारे का अधिकार मिला हुआ है, हम किसी भी चीर का वरोद कर सकते हैं, काले जंडे रखा के कर सकते हैं उसके लब जब अक्रोश होता है किसी में भी, 1907 में क्या हुआ, अक्रोश ता देश इजाद हुआ, आज वही अक्रोश के संदों में है हम अजादी चाहते हैं वो तीन देशों से वह जादी चाहते हैं ऐसे कनूना से जिससे दबारा उनके बच्चे आने वाले बूशे में जान न देनी पड़े उसे जादी के लिए अक्रोश है और ख्रोश के आगे कुछ भी हो सकता है हम इसका समर्चनता नहीं करते हैं लेकिन स किसी भी मुद्दे पर बात करने को तयार हूँ अगर हम यह कहाजें कि इस से पहले साथ दोर की वारता भी इनी मुद्दों पर थी तो अब क्रिशी मंत्री का बियान आता है कि इन मुद्दों के छोड़कर किसी मुद्दे पर बात कर ले इसको हम क्या सच्चे मतलब वो चा करम पर मीटिंग होती क्यों सार्थ दिन से किसानों को वहां बठागे रखा है उनको जुवाब देङत है हो आर पार के लड़ाई जो होती किसान देखते लेकिन पहले दीन जुवाब देना जिर्са al saati किसान मर चुके हैं इसका नोसे इंजार करे है किसानों मरें तो भी हम है अगर हम इसको कहे जहें 26 तरीके ट्रेक्टर मार्च है तो किसमें क्या आपको क्या लगता है कि वह महुव कैसा होगा और कल का महुव कैसा थै देखिए अगर 27 को जो कल उन्होंने मोहल बनाया या उसके बाद जो वो कह रहे हैं अगर वो होता है तो देश हित्मे नहीं है देश टूटने के कगार पर चला जाएगा किसंदों की मांग जाज है सरकार को तुरंट 27 से पहले पहले उनकी मांगे मान लेनी चाहिए तो हम अप कोई भी खुले मंच पर अगर कोई भी टिपनी करने पर कोई भी ब्यान देने नहीं है इसके बारे में आप क्या कहना चाहिए देखिए अडानी के घर पोता हुआ वहां मुबारबाद दें चले गए अमरीका के अंदर काल जो कान हुआ उस पर वो बोले लेकिन देश के किस किसानों के में था पोलते शाफ जार हिए वह किसानों के साथ में यह नहीं खड़े वह किसान सो मरें आपी जीघेपी को पर बहुत चुमवारी हर्याना के लोगों ने दी थी ऐसे मोक्जद अगर वो गोवगों जाके छुटिया मनारे हैं इनजबाई करे नहें तो यह देश हर्याना के कशानों के लिए दुखद energy है कि इस तरह से ये जो ये जो अंदोलन चल रहा है ये किसानों का नहीं ये देश को पाटने काम चल रहा है मुख्य मंतरी को अगामी दस तरी को कैमला में नहीं आना चाहिए देश इस समय ऐसी स्थीति पर कड़ा है कि टकराव की स्थीति पैदा हो सकती है ऐसे में मुख्य मंतरी मुनोला खटरों को अपना जो कारेकरा में स्थगित कर देना चाहिए हाला कि कांगरेस ने ये पिस प्रश कर दिया है कि वह इस अंदोलन का समर्थन करती है अपना योगदान नहीं देरी लेकिन जिस तरह से पिछले 40 से वी अदिक दिनों से अंदोलन चल रहा है और 60 से भी अधिक किसान वीरगती को पराप्त हो चुक है यह दुखदाई है इन्होंने मुखे परदान मंतरी पर यह भी अरोप लगाया कि अडानी के घर पोता हुआ तो उसको मबाराबाद देने चले गए लेकिन 60 किसानों की मौत के बावजूद भी उन्होंन क्योंकि किसान सडकों पर रहा है और जो जज़पा के विधायक है ज़पा के नेता है वो ऐशों की जिंदगी जी रहे हैं मैं तो रूमदान सीनिर कैमरा पर दान संदी चोजे समच अरेक्सप्रेस के लिए धन्यवाद ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें हैं धन्यवाद पन्केट अटर्पार्ण